अगर आपने JSSC CGL में khortha लिया है और khortha को लेकर अपनी अपनी तैयारी को कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने पूरा khortha कवर करवा दिया है। बहुत अच्छे से डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपके लिए khortha पूरा कंप्लीट करवाया जा चुका है, जिसमें से कि आपको एक या दो बार आप उसे सुन लेते हैं तो आपसे 100 में से 90 प्लस कहीं नहीं जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम हमारे लिए थोड़ा सा khortha में कुछ बचा हुआ है छिटपुट, तो उसे कंप्लीट करके आपके लिए पूरा का पूरा दे दिया जाएगा। और साथ ही साथ damodarek koraay सॉरी khortha का एक रिवीजन क्लास भी आपके लिए लेकर के आया जाएगा, जिसमें छोटा छोटा समराइज करके कुछ पॉइंट्स जिससे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो आपके लिए लाया जाएगा। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल Pariksha halt 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और साथ ही साथ दोस्तों में परीक्षा हॉल्ट 247 को शेयर कीजिएगा, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलेगी, एक मनोबल मिलेगा आप तक अच्छे से अच्छे कंटेंट, एक बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट आप तक पहुंचाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं damodarek koraay में राजवैद, और आज देखेंगे हुन। जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं, अगर आपको इसके पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना होगा, परीक्षा हॉल्ट 247 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना होगा और वहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा और फिर उसके बाद आप रिवाइज कर सकते हैं। यहां से केवल आप सुन लीजिए। देखिए यहां पर जो हम लोग राजवैद और हुन करेंगे वो पूरा डिटेल में नहीं करने वाले हैं, मतलब इसको इस प्रकार से इसका समरी करेंगे कि इससे जो भी क्वेश्चंस बनेंगे आपसे बिल्कुल बनेंगे और यहाँ पर मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको समझ में भी आ जाएगा, सारे के सारे क्वेश्चंस आपसे बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं राजवैद, और उससे पहले हम बात करेंगे damodarek koraay की। तो damodarek koraay एक मूवी की तरह अगर आप इसे देखते हैं तो इसमें छह का सर्ग है, छह पार्ट हैं, छह कहा छह कविताएं हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा बाहुबली वन, तो बाहुबली वन के बाद आप थोड़ा तड़प गए थे कि बाहुबली टू आएगा तभी जाकर के समझ में आएगा। तो इसके सारे के सारे पार्ट एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। अगर आपने पहला नहीं देखा है तो दूसरा समझ में नहीं आएगा, दूसरा नहीं देखा तो तीसरा समझ में नहीं आएगा। तो पहले और दूसरे जो saranchi kamal और मेला है उसे आप जरूर देखें देखें तभी जाकर के आपको राजवैद, हुन या फिर जो इसके बाद अमर चाटान है, हाड़पा है, सब समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। ऐसा हम आशा करते हैं कि आपने जरूर देखा होगा, आप देख चुके होंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर के जरूर देखेंगे। आज हम देखेंगे राजवैद। राजवैद, ये राजवैद कौन है इसके बारे में बात करते हैं। राजवैद का मतलब क्या होता है आप जानते हैं कि पुराने समय में राजा महाराजा का जो अपना पर्सनल जो कहता है ना कि जो, जो मेरा फैमिली डॉक्टर है, तो राज्य का जो डॉक्टर होता था, जो राजा का डॉक्टर होता था, राजा का वैद्य होता था, राजवैद्य है ये रा, और khortha में इसे कहते हैं राजवैद। क्या? राजवैद। तो देखिए घुमा यहाँ पर पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि बताइए सरंची जो damodarek koraay में राजवैद्य कौन था। तो आपको याद रख लेना है सबसे पहला घुमा। क्या? घुमा एक राजवैद्य था और उसके औषधि से, उसके दवाइयों से कमल, कमल कौन है? कमल केतु जो था वो saranchi से कैसे मिला। saranchi kamal हमने इसके पहले कविता को देखा था, saranchi से कैसे मिला, दोनों के बीच झगड़ा हुआ, फिर प्यार हुआ, तकरार हुआ, प्यार हुआ, और प्यार होने के बाद इसके कमल के शरीर के ऊपर घाव कैसे आया, ये घायल कैसे हुआ, और इसके शरीर का घाव तो छूट गया लेकिन इसके अंतर मन में, इसके आंतरिक मन में जो घाव लगा था वो छूट नहीं रहा था। उसके अंतर मन में एक घाव, एक घायलता, एक जो कहता है ना कि मैं अंदर से घायल हो चुका हूं, मेरा दिल तार तार हो चुका है। तो ये क्यों होता है? दिल में तीर इस तरह से जब लग जाता है तो ये वाला कैसे होता है बताइए। तो ये है अंदर का घाव, और ये कब लगता है? तो आजकल ये दिल में तीर वाला घाव नहीं लगता है, ये पहले जमाने का बात था। तो यहां पर क्या है कि देखिए, उसके औषधि से, राजवैद्य के औषधि से कमल के ऊपर का घाव तो चला गया, लेकिन उसके अंदर का, उसके आंतरिक मन का, उसके हृदय का घाव नहीं गया था। जब, अ, घुमा को, जब घुमा को यह बात पता चलती है, जब उसे इस बात का भनक लगता है, घुमा को, घुमा कौन है? राजवैद्य है। जब उसे इस बात का भनक लग जाता है कि कमल के अंदर का घाव हम नहीं मिटा सकते, इसके लिए कोई और ही वैद्य है, जो घुमा राजवैद्य है ये इसमें कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि इसको प्यार का रोग लग चुका है, इसको प्रेम रोग लग चुका है, और इसको प्रेम का अगर रोग छुटाना है, अगर इस वाले घाव को इसको खत्म करवाना है, तो इसकी प्रेमिका को, प्रेमिका नाम का इसके डॉक्टर को saranchi तक हमें जाना होगा। फिर उसके बाद जो राजवैद्य है वो क्या करता है, राजवैद्य चला जाता है saranchi के गांव में, और saranchi के गांव में जाते ही saranchi उससे बोलती है कि अरे भाई मैं, मतलब saranchi क्या थी, आदिवासी बाला थी, वो गरीब थी, आदिवासा आदिवासी बाला थी। तो saranchi जो है राजवैद्य, अ, किससे, घुमा से कहता है कि कमल केतु राजा का बेटा है, और कमल केतु का बाप कौन था, काल केतु। ठीक है, इसके बारे में हमने बात किया हुआ है। उमादित्य से मेला कहानी में, मेला कविता में हमने देखा था, उमादित्य देखा था, दुर्गा पूजा देखा था, ये सब कुछ हमने देखा है। उसके बाद saranchi kamal में भी देखा, काल केतु का बेटा कमल केतु, तो वो बोलता है कि कमल केतु राजा का बेटा है और उसका जात ऊंचा है, उसका संस्कार ऊंचा है, वो बड़े खानदान से हैं। बताइए उसकी वाइफ, उसकी सहिया, उसकी संगी हम किस प्रकार से बन पाएंगे, हमारे लिए तो बस ये सपने की तरह ही है। तो ये, ये बात जब राजवैद्य ने राजवैद्य को बोलती है saranchi, तो saranchi इस खबर को लेकर के सरन, ए, घुमा, घुमा कौन था, राजवैद्य था। घुमा जो है इस खबर को लेकर के राजमहल घूम जाता है, राजमहल वापस चला आता है और कमल को saranchi का संदेश सुना देता है। कहता है ना, ये संदेश जब सुना दिया जाता है, कमल को saranchi जो बोलती है वो सुना देता है। तो saranchi, ए, कमल क्या करता है, अपने शरीर के खून से प्रेम पत्र लिखने लगता है और लिखता है कि हे प्राण राखी बनबाला, बनबाला कौन, वही आ, saranchi जो है बनबाला, बनवासी, आदिवासी, बन, जो है सरंची, उसको क्या बोलता है पर, कमल केतु कि प्राण रक्षा करने वाली, हे प्राण प्रिय, हे प्यारी, हे प्रेमिका, हे डियर, जो भी आप कह सकते हैं, ये अपनी भाषा में लिखता है, हे प्राण राखी बनवाला, जात ऊंचा हवे ना धर्म। ये कह उसको लिखता है कि देखिए ना जात ऊंचा होता है ना धर्म ऊंचा होता है, ऊंचा होता है तो बस मनुष्य का विचार ऊंचा होता है। और तुम्हारे लिए हम कांटा के रास्ते पर भी चल जाएं, तुम्हारे वास्ते हम, कहता है ना प्यार में अगर कोई पागल हो जाता है तो उसे नहीं दिखता है। आप अगर तुलसीदास का कहानी सुने होंगे तो वहां पर हम लोगों को पता चला होगा कि वो सांप पर चला जाता है, ठीक है, सांप मरा हुआ सांप पर लटक करके अपनी वाइफ के पास चला जाता है। तो प्यार में एक अलग ताकत होता है। प्यार जब किसी को प्यार का बुखार लगता है तो उसे कुछ दिखाई नहीं देता, उसके अगर कांटे के रास्ते पर भी चला दो तो उसे अपनी प्रेमिका ही दिखाई देगी। तो कहता है तोर खातिर कांटा डहरो हमर बहली बलिहारी, मतलब तुम्हारे लिए अगर कांटा का डहर पे भी चलना होगा तो ये मेरे लिए बड़े भाग्य की बात है। और पत्र में लिख करके ये सब बातें जो है अपने प्रेम पत्र में, लव लेटर में लिख करके कमल घुमा को दे देता है, घुमा यानी कि राजवैद्य को दे देता है और वहां से वो चला जाता है। देखिए पत्र लिखने के बाद यहां लिखा हुआ है, पत्र लिखने के बाद कमल और घुमा, कमल और घुमा दोनों, मतलब कमल केतु और घुमा राजवैद्य जो है दोनों राज्य से, राजमहल से, अपने राज्य से जंगल की ओर चले आते हैं और वहां पर जाकर के गरीब आदिवासी को आखर ज्ञान, आखर मतलब अक्षर ज्ञान, थोड़ा साक्षर करने लगता है, पढ़ाने लिखाने लगता है, अक्षर ज्ञान और बैदाली सिखवे लगले। बैदाली का मतलब डॉक्टरी, मेडिकल करवाने लगा उसको, ठीक है, लोगों को औषधि के बारे में जानकारी देने लगा, अलग अलग औषधियों के बारे में जानकारी देने लगा, वैदाली सिखाने लगा, ठीक है। आगे देखिए राजा कमल केतु, राजा कमल केतु, यहां पर यह नहीं होना चाहिए क्योंकि राजा कालकेतु था, ठीक है, तो राजा कम, कालकेतु जो था उसका बाप कमल केतु का बेटा पिताजी, तो राजा कमल केतु कालकेतु जब इस बात को सुनता है तो उसके पैर का लहर मगज पर चला चढ़ जाता है, मतलब कहता है ना सर का लहर मेरे माथे पर चढ़ गया है, इतना गुस्सा, इतना गुस्सा, पूरे शरीर में गुस्सा फैल गया। तो ये सुन करके जब ये बात सुनता है कि मेरा बेटा कमल केतु और राजवैद्य घुमा दोनों जंगल की ओर चले गए हैं और किसके लिए, तो एक आदिवासी लड़की के लिए चले गए हैं, चला गया है। तो ये सुन करके उसे बहुत गुस्सा आता है और घुमा यानी कि वैद्य को डाइक के मनेक मातल झारल और राजवैद्य घुमा को बुला करके कालकेतु जो है जितना मन करता है उतना उसे पहले झाड़ता है, सुनाता है, डांटता है और इस तरह से तखन घुमा रागे गुरगुराई उठल। और उसके बाद जब इतना बात उसे सुनाया जाता है तो घुमा राजवैद्य जो है अंदर ही अंदर गुस्सा होते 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 अपने मन का वो भड़ास निकालता है और वो क्या कहता है राजा कालकेतु से, सुनिए। सुन रे कालकेतु, वो कहता है सुन रे कालकेतु, तो नारी का अपमान कर ले, तुमने एक नारी का अपमान किया है। मने राख मतलब, मने राख मतलब समझना इस बात को, इस बात को कान में खोस करके चलो एक दिन तुम्हारा ये गढ़ गुड़ा धन संपत्ति छकछुन भाई जेतु, एक दिन ये तुम्हारा धन संपत्ति किला राजमहल सब कुछ खाक में मिल जाएगा। ऐसा किसने कहा? ऐसा घुमा ने किसको कहा? कालकेतु को कहा। ये सब कुछ बात है। अब हम लोग थोड़ा सा इसमें जो इंपॉर्टेंट कविता का पंक्ति है उसको यहाँ पर आप यहाँ पर देख लीजिए। उसके बाद इससे मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन बिल्कुल नहीं छूटेगा। और यहाँ पर देखिए, झार बोने मूसा आइल काटे लागल गाछेक जैर, झार बोने मूसा आइल काटे लागल गाछेक झर, मुइये भूर करल मूसा सोना हीराक जेठिन ढेर, मोट मुइस दुईक गेल माटिक भीतर डोआत सूकल टाइड़े बोनेक बांदर। देखिए इस कवि ये जो यहाँ पर लिखा गया है उसका यहाँ पर हिंदी मीनिंग दिया गया है, यहाँ से आप समझ सकते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर बाहरी शोषक लोगों को मूसा और भूइस कहा गया है, ठीक है। और बांदर झारखंड के आदिवासियों को, जैसे कि नाच बांदर नाच रे, आपने कहानी आपने कविता को देखा होगा जब हम लोगों ने कविता पढ़ा था नाच बांदर नाच रे, तो बांदर किसके लिए था? आदिवासियों के लिए, झारखंड के आदिवासियों के लिए। और बांदर मतलब झारखंड के आदिवासियों को बाहरी लोगों ने आकर झारखंड की संपत्ति, वन और यहाँ का सोना चांदी हड़प लिया। वह महल के भीतर सुख सुविधा का आनंद लेता है और मूलवासी जो यहाँ के वनवासी हैं उसको वह दो रोटी खाने को भी तरसता है। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है कि जिंदगी के डहरे मगध कुल, जिंदगी के डहरे मगध कुल, और मगध साम्राज्य का ही ये पर यहाँ पर मतलब मगध शासन, जो मगध प्रशासन था, जो मगध साम्राज्य था, उसी का ये काल केतु, कमल केतु, आदित्य सबके बारे में बात होता है। तो कहता है आगे बढ़ता है जिंदगी, आगे बढ़ता है जिंदगी के रास्ते में मगध कुल के, मगध कुल में क्या होता है, मगध साम्राज्य में काल केतु का बिहान होता है। क्या होता है? काल केतु का बिहान। और यहाँ पर काल केतु का बिहान का मतलब काल केतु का राज आता है, काल केतु का समय आता है। और काल केतु क्या था? बहुत ही ज्यादा अत्याचारी था, बदमाश था, शोषणकारी था, गरीबों का खून चूसने वाला था। क्या था? काल केतु गरीबों का खून चूसने वाला था। और ये अपने राज में, इसके शासन काल में, मतलब काल केतु के बिहान में, इसके शासन काल में ये क्या करता है? शोषण करता है, अत्याचार करता है, गरीबों को चूसता है। और यह वन, वन के रस को, जो जंगल के, जंगल का रस, यानी कि जो जंगल के पेड़ पौधे, हीरे जवाहरात, सब कुछ, जो यहाँ के जो भी संसाधन रिसोर्सेज, सबको क्या करता है? ये चूसने लगता है काल केतु। चूसे लागल बोने का रस, और जंगल के रस को यहाँ पर जो भी जंगल का रस का मतलब क्या, जो जंगल हमें संपदा देती है, जिससे वनवासी जीते हैं, खाते हैं, उसी के रस को ये चूसने लगता है, उसका शोषण करता है। और वनवासी, जंगलवासी, आदिवासी इस काल केतु से परेशान हो जाते हैं। तब जाकर के क्या करता है कमल केतु, रेखा करे कमल केतु, मतलब रक्षा क्या कौन करता है? कमल केतु करता है। और कमल केतु कौन है? तो काल केतु का बेटा है। ये क्या करता है? वनवासियों की रक्षा करता है। रेखा मतलब रक्षा करता है कमल केतु, वनवासियों की, आदिवासियों की, जंगलवासियों की रक्षा करता है कमल केतु आता है। ठीक उसी प्रकार से रक्षा करता है जैसे कि जेठ की धूप से प्यासी धरती की प्यास बरसात बुझाती है, ठीक उसी प्रकार से कमल केतु काल केतु के अत्याचार से, काल केतु की दमनकारी नीतियों से, काल केतु की शोषणकारी नीतियों से वनवासियों की, जंगलवासियों की रक्षा करता है। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है।
राज वैदिक बैदाली मतलब राजवैद्य का, राजवैद्य जो घुमा था उसके वैदाली से, उसके इलाज से, ठीक है, उसके बैदाली, राजवैद्य क्या करेगा, बैदाली करेगा, इलाज करेगा, डॉक्टरी करेगा, मेडिकल जो वो ट्रीटमेंट करेगा। तो राजवैद्य के ट्रीटमेंट से, राजवैद्य के औषधियों से, ट्रीटमेंट से, उसके इलाज से जो, जो कमल केतु है उसके गाते मतलब शरीर का घाव तो चुखाने लगता है, ठीक होने लगता है, घाव मतलब सूखने लगता है, जख्म सूखने लगता है, लेकिन वन सुंदरी यानी कि सरंची का जो नयन का बाण उसके हृदय में लग गया था, सरंची के नयन का, सरंची के आंखों का, सरंची ने आंखों ही आंखों में जो इसके हृदय में जो बाण मार दिया था, जो वो घायल हुआ था अंदर से, वह मन ही मन जो उसके मने का घाव खिचराई लागल, जो मन में इसका घाव लगा था, जो मन में यह घायल हुआ था आंतरिक रूप से इसका जो दिल तार तार हो गया था, वह खिचराई लागल, मतलब मन का घाव इसको बेचैन करने लगता है। वन की सुंदरी सरंची का नयन से जो इस बाण से जो मारा था, कहता है ना तीरों से जो नयनों से जो तीर चलाए, तो वो जो तीर इसने चला दिया था उससे जो इसके मन पर घाव हुआ था वो क्या होता है, इसको बेचैन करने लगता है कमल केतु को। आगे क्या होता है, जब इस बेचैनी को, इस मन की बेचैनी को, ये जो कमल केतु का मन जो बेचैन हो चुका था, उसके अंदर अंतरात्मा में, उसके हृदय में जो घाव लग चुका था सरंची के प्यार का, तो वो जब समझ जाता है राजवैद्य, तो क्या करता है, वो राजवैद्य पहुंच जाता है कहां पर, खोजते खोजते सरंची के गांव पहुंच जाता है और सरंची को उसके दिल की हाल को बताता है। लेकिन सरंची क्या बोलती है, वो कहती है कि ठीक है, सारी बातों को मैं समझ, समझती हूँ, लेकिन मेरा भी कुछ विनती है, मेरा भी बात, मेरी भी बात उसे पहुंचा दीजिएगा कि जंगल का संगी, जंगल में रहने वाला संगी का कोई आ, मतलब घर नहीं है, खाम ख्याली मतलब हम ये अस, मतलब झूठे सपनों के खाम ख्याली बातचीत मतलब कि झूठे सपनों से मैं खुश होना नहीं चाहती, मैं खुश होना नहीं चाहती। होड़े संगी दिकू न, मतलब कि होड़े को, होड़े मतलब दिकू क्या बोलते हैं, आदिवासियों को कह सकते हैं, जंगलवासियों को, और दिकू मतलब जो बाहर के लोग, तो बाहरी लोगों का ये कहता है कि हम लोगों का क्या ही साथ होगा, हम लोगों का क्या ही रिश्ता होगा। ये बोलती है कौन, सरंची बोलती है। तो यहां पर देखिए इसका भावार्थ भी समझाया गया है कि राजवैद्य घुमा कमल के मन की बेचैनी को जान लेता है, वे खोजते खोजते सरंची के पास पहुंचते हैं और सरंची को कमल केतु का हाल बताते हैं। सरंची भी संदेश पहुंचाने को कहती है, वही कहती है अपना निहोरा कि वह घर पर नहीं मिली। वो बोलती है कि जाइए बता दीजिएगा कि मैं घर पर नहीं मिली, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है, हमारे में यानी कि सरंची में और कमल केतु में एक जमीन आसमान का अंतर वो बताती है। और सरंची बताती है कि वह झूठे सपनों यानी कि जो खामख्याली का बात किया गया है, वह झूठे सपनों के सहारे नहीं जीना चाहती है। राजवैद्य सरंची के मन की व्यथा को समझता है।
समझता है saranchi के मन की व्यथा को राजवैद्य, लेकिन उस राजवैद्य सोचता है कि हम क्या ही कर सकते हैं इसमें, हम तो केवल बीमारी का इलाज करते हैं, हम तो केवल शरीर के ऊपर जो बीमारी बीमार होता है, जो रोग होता है उसका इलाज करते हैं, लेकिन हृदय में जो रोग लग चुका है, जो प्रेम रोग लग चुका है, जो प्यार का रोग लग चुका है, उसका दवाई मेरे पास नहीं है, उसका औषधि हमारे पास नहीं है। राजवैद्य यही सोचता है। देखो अब क्या होता है कि जो राजवैद्य वहाँ से अ, saranchi के पास से लौटता है राजमहल की ओर, तो वो क्या करता है कि saranchi के बाल का, saranchi के खोपा, खोपा जानते होंगे आप लोग, आप सब यहाँ पर झारखंडी हैं तो खोपा का मतलब तो समझते ही होंगे। तो खोपा जो बाल पीछे बांधती है लड़कियाँ, तो कहता है saranchi के खोपा का जो बेली का फूल है, जो वो बेली का फूल लगाती है, वो राजवैद्य अपने साथ लेते आता है और उस बेली के फूल को, उसके खोपा के बेली के फूल को केतु के हाथ में दे देता है। और केतु के हाथ में जब saranchi के खोपा का, saranchi के बाल के बेली का फूल पड़ता है तो लगता है जैसे कि, अ, कमल केतु को कोई दवाई मिल गया हो, कोई औषधि मिल गया हो, वो उसे लगता है ये दवाई के समान ही है, औषधि के समान ही है, और राजा का बेटा इसे औषधि के समान, तब जाकर के उसका मन क्या होता है, स्थिर होता है कि हाँ saranchi के पास तुम गए थे, उसका समाचार क्या लाए क्या नहीं लाए, saranchi कैसी है नहीं है, क्या बोली, ये सब मन में जो एक उठता है ना, जब आप लोग भी कभी प्यार किए होंगे, एक हो सकता है यहाँ पर जो भी वीडियो को देख रहा है कभी ना कभी किसी से थोड़ा मोड़ा किसी पर क्रश आया होगा या प्यार हुआ होगा, तो अगर रियल वाला प्यार होगा, ऐसे ही नहीं मतलब किसी भी प्रकार से ऐसे ही ऐवे वाला प्यार नहीं है, तो उस प्रकार का प्यार होगा तो मन में जो एक बेचैनी, एक बेचैनी जो उठता होगा सोच करके कि अरे जाएंगे बात करेंगे, कुछ अगर उसका कॉपी मिल जाए, पेन मिल जाए, हम दे दे, तो ये सब होता है। भले आप मतलब अब, अब का प्यार वैसा है नहीं, हम लोग के ज़माने में वो प्यार अब रहा नहीं, ठीक है, और संभल करके रहना है, अभी कुछ नहीं है उस तरह का प्यार वार। पहले क्या करना है, पहले करना है कैरियर, तब करना है बाबू सोना। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, पहले कैरियर तब बाबू सोना, नहीं तो छोड़ करके चली जाएगी और एक दिन पड़ेगा रोना। अब वो वाला प्यार नहीं है saranchi kamal या फिर जो हीर रांझा जो हम लोगों को सुनाया गया है प्यार के बारे में, वो सब अब बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए अभी थोड़ा सा सतर्क रहना है, पहले कैरियर तब बाबू सोना। ये नहीं कि जिंदगी भर कोई साथ देगा या देगी, कोई नहीं है ऐसा, ठीक है। तो आगे बात करते हैं। औसत पाई राजा का बेटा खबर पूछ ले गते गते, धीरे धीरे क्या करता है वो उससे खबर पूछता है, उसका saranchi का खबर पूछता है धीरे धीरे। देखिए घुमा राजवैद्य, जो घुमा राजवैद्य था, saranchi के जूड़े का फूल कमल के हाथों में देता है, जिसे पाकर उसके मन की वेदना स्थिर होती है। वह धीरे धीरे saranchi का हाल चाल पूछता है और saranchi के मन में जात पात को लेकर के जो शंका है, जो शंका है कि वो जात ऊंचा जात है, उसके संस्कार ऊंचे हैं, उसका और हमारा क्या मेल, कैसे हम लोग होड़ और दिसू दिकू एक साथ नहीं हो सकता, इस प्रकार का जो उसके मन में जो शंका थी उसको मिटाने के लिए कमल केतु अपने खून से प्रेम पत्र लिखता है, जैसा कि ऊपर में यहां पर समरी हमने बताया था। अब देखिए क्या आगे कहता है वो।
आगे उसने क्या प्रेम पत्र में या फिर जो उसने लिखा है उसके मन की शंका को मिटाने के लिए वो क्या लिखता है कि राजा का बेटा साचे हमें, जी हाँ मैं राजा का बेटा हूँ, इसे कोई नकार नहीं सकता है, मैं कालकेतु राजा का बेटा हूँ, लेकिन हमार खातिर कुंबा का घर, मतलब लेकिन हमारे लिए जो कुंबा का झोड़ी झोपड़ी झंकार है वही वाला घर सही है, ठीक है ना, मेरे लिए जात ऊंचा ना पात ऊंचा, ऊंचा है हमारे लिए तो सिर्फ मनुष्य का विचार, मनुष्य का मनुष्य का मनुष्य होकर के मनुष्य का जो सेवा करना ही हमें स्वीकार है। ये नहीं कि मनुष्य होकर के मनुष्य पर ही अत्याचार करना, उसका ही शोषण करना, उसका ही दमन करना, उसके ही पैर खींचना, उसको ही नीचे लेकर के जाना, इस प्रकार की नीति, इस प्रकार के विचार हमारे नहीं है। अगर जिसके इस प्रकार के विचार हैं उसका उसको मैंने त्याग दिया है, जो कि तुम मेरे बाप का नाम ले रही हो कालकेतु। बुदलक के कहल नहीं माने, मतलब बुद्धि बुद्धि ज्ञानियों का ज्ञानियों का कहना जो नहीं माना हमारा बाप यानी कि कालकेतु, उस बाप को भी मैंने छोड़ दिया। और सोज डहरे डहरवे खातिर, मतलब एक सीधे साधे रास्ते पर चलने के लिए हमने क्या किया, कांटा का डहर अपनौली, मतलब कांटा से भरा हुआ, यहां पर मतलब विपत्तियों से भरा हुआ, दुख विपता से भरा हुआ रास्ता को हमने अपना लिया। वन संस्कृति मतलब वन संस्कृति और जंगलवासियों को रख की रक्षा करने के लिए, उसको जोगने के लिए और उसको जगाने के लिए जो हम अभियान पर चले हैं, जिस अभियान पर हम चले हैं, उस अभियान पर हमारा संग दो बीरबाला, हमारा साथ दो बीरबाला सरंची, और तुम तैयार रहो अपने धनुष वान को लेकर के, धैर्य ले कांड और दिकुक भगवे ले, मतलब दिकुक यहां से जो बाहरी लोग यहां पर आकर के जो यहाँ के लोगों का शोषण कर रहे हैं, जो यहाँ के लोगों को यहाँ के लोगों का भक्षण कर रहे हैं, जो दमन कर रहे हैं, उन सबको भगाने के लिए जो अभियान पर हम चले हैं, उनको जगाने के लिए और उनकी रक्षा करने के लिए जिस अभियान पर चले हैं, उसके लिए तुम अपना धनुष बाण क्या करो, उठा लो और दीकू को भगाने के लिए यहाँ पर जो तैयार हो जाओ इस अभियान में। यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहता हूँ, एक बात मेरे दिमाग में है, ऐसा आपके सही से नहीं हो सकता। देखिए यहाँ पर क्या था कि जब उसका टाइम था तो उसने लूटा, अभी क्या है कि अभी हम ये नहीं कह सकते कि अगर वनवासियों को, आदिवासियों को या फिर आ, क्या बोलते हैं कि, कि जो अभी हमारे जो आ, क्या बोलते हैं बीस सालों से बीस सालों से जो हमारे ऊपर राज कर रहा है, जो हमारे ऊपर राज कर रहा है वो कहाँ से है? वो आदिवासी हैं। और आदिवासी होकर के क्या वो आदिवासी को नहीं लूट रहा? क्या आदिवासी को नहीं लूट रहा है? तो हाँ, वह वो भी लूट रहा है। तो यहाँ पर है, यहाँ पर मेन है कि विचार बदलना। क्या विचार बदलना अगर लोगों का, तो वही बात कर रहा है यहाँ पर कौन, कमल केतु, कि हम हमारे लिए क्या है, छोटा बड़ा ऊंचा नीचा कुछ नहीं, हमारे लिए तो सही है तो वही कि मनुष्य का जो विचार है वो बदल जाए, जो मनुष्य का मनुष्य होकर के, मनुष्य चाहे वह दीकू हो चाहे आदिवासी हो चाहे कोई भी हो, मनुष्य मनुष्य की सेवा करे, मनुष्य मनुष्य का मनुष्य मनुष्य को मानव समझे, इस प्रकार का विचार होना ही मानवता कहलाता है, इंसानियत कहलाता है। तो ये है। तो धैर्य ले कांड धनुक और दिकू को भगाने के लिए। तो सच में मैं राजा का बेटा हूं, किंतु मेरे लिए घास फूस की झोपड़ी अच्छी है। जात पात से कोई बड़ा नहीं बन जाता, बड़ा जनता है अपने, बड़ा बनता है अपने उत्तम विचार से। मनुष्य से भेदभाव नहीं बल्कि सेवा करना हमारा कर्तव्य है। ज्ञानियों की बात न मानने वाले मैंने अपने बाप को भी छोड़ दिया। लोगों को सही रास्ते पर चलाने के लिए हमने स्वयं कठिन रास्ता चुन लिया है। कमल वन की संस्कृति की रक्षा और वनवासियों को जागरूक करने के लिए सरंची से अपने अभियान के साथ देने को कहता है। साथ ही बाहरी लोगों को भगाने के लिए तीर धनुष लेकर तैयार रहने को कहता है। तो यहाँ पर कविता की कुछ पंक्ति दी गई है और उसके बाद यहाँ पर उसका मीनिंग दिया गया है, तो आप इसे समझ सकते हैं। जैसे कि देखिए, घुमा बैद बतावे लगला कमल केतुक नीति और सुगुम बैस सुने सरंची मुदा आरो सुने का आकृति। देखो क्या होता है, घुमा बैद जो है, घुमा यानी कि जो राजवैद है वो कमल केतु की नीति किसको बताने लगता है, सरंची को बताने लगता है कि देखिए ऐसा ऐसा है, इस अभियान पर कमल केतु चला है, तुम्हारे लिए इस प्रकार का पत्र, प्रेम पत्र लिख करके उसने दिया है, तुम्हारे मन का जो भी शोभा शंका है वो तुम यहाँ से मिटा लो। और सरंची जो है चुपचाप बैठ करके घुमा बैद का सुन रही होती है और उसको बहुत आनंद मिलता है सुन करके, और बहुत अच्छे मन से, मतलब सुगम मन से, सच्चे मन से, आनंदित मन से वो बैठ करके घुमा बैद को सुन रही होती है। और वह मुदा का आरो सुने का कृति, मतलब लेकिन उसे वो सुन भी रही है और उसे करता है और कुछ सुने, और कुछ क्या बोला है, और क्या बोला है, और क्या बोला है, इस प्रकार का वो बेचैन भी है सुनने के लिए, तो वह और सुनने को बेचैन होने लगती है। देखिए यहां से है। अब देखिए कहता है महुआ बोनेक छौआ चेंगैर ले ले आवई सरचरी सरचित्र। ठीक है, अब यहां पर है कि महुआ बोने का छौआ चेंगैर ले ले आवई सरंची। देखो यहाँ पर क्या होता है कि जब वहां से कमल केतु और राजवैद घुमा, कमल केतु और राजवैद घुमा वहां से राज आ, क्या बोलता है, राज्य से निकल करके कहाँ चला आता है, वो जंगल में चला आता है। वहीं पर एक आ, क्या बोलता है, वो आश्रय ले लेता है। वहीं पर क्या करता है, कुछ झोपड़ी वगैरह बना करके रहने लगता है घुमा राजवैद और कमल केतु। ठीक है, घुमा घुमा साथ दे रहा है किसका, कमल केतु का। और यहाँ पर जहाँ पर वो झोपड़ी बना करके रहने लगता है जंगल में ही, ठीक है, वहां पर सरंची भी डेली आती है। सरंची महुआ बने मतलब जंगल का जो बच्चा बच्चा लड़का को छुआ चंगैर को वो अपने साथ सरंची लेते आती है। दिन भर वो छुआ बच्चा जो लड़का बच्चा सब होता है वो दिन भर पढ़ता लिखता है। और कमल केतु जो ये बच्चों को यहाँ पर बैठा करके बच्चों को यहाँ पर बैठा करके पढ़ाता है। और घुमा क्या करता है, इसको औषधि ज्ञान देता है, जड़ी बूटियों के बारे में सिखाता है। तो क्या करता है, जड़ी बूटियों के बारे में सिखाता है। धीरे धीरे कमल केतु और सरंची, धीरे धीरे कमल केतु और सरंची क्या करता है, एक आ, मतलब कि सेना बनाने लगता है। ठीक है, औरत और मर्द का सेना बनाने लगता है, सेना बनाने लगता है। और औरत का सेना का जो हेड हो जाती है सरंची हो जाता है और इसका सेनापति कमल केतु हो जाता है। तो इस प्रकार से बनाने लगता है। और किसके लिए, तो जंगल की रक्षा करने के लिए, जंगल वासियों की रक्षा करने के लिए करने लगता है। फिर क्या होता है, सरंची और कमल केतु बोने हुल सुधल करे लागल, भूत डायन मने का फहम पोंगापंथी भगवे लागला। कहता है कि जो भूत डायन, भूत प्रेत, ये सब का जो मन का बहम है इसको भगाने के लिए जो पोंकापंथी सबको ये यहाँ से भगाने लगता है राजा के द्वारा, राजा के द्वारा राजा के लिए, मतलब राजा के घर एक गाछ काटल, मतलब राजा के लिए जो लकड़ी काटा जाता है, लकड़ी को इन सबको क्या करता है सरंची और कमल दोनों लूट लेता है इन सबको। तो क्या करता है, राजा घर एक गाछ काटल लूट लेत सरंची और कमल केतु, सरंची और कमल केतु उसको लूट लेता है अपना कहा इसको बना करके, क्या सेना को बना करके। देखिए कमल राजमहल छोड़कर सरंची के पास महुआ वन में आश्रय ले लेता है, जहां सरंची सभी बच्चों को ले आती है। कमल यहां पर इसके बारे में बता भी दिया गया है। धीरे धीरे कमल महिला और पुरुष की सेना तैयार कर लेता है। अब सरंची और कमल वन से युद्ध आरंभ कर देते हैं। राजा के लिए लकड़ी काटने वालों के लिए लकड़ी लूट लिया जाता है। आगे देखिए, रोज रोज बेटा दोष सुन काल केतु रोड़े पोड़े लागल, राज दरबारे हुकुम सुन राज दरबारे पहुंच गेल, कहता है। आगे देखिए, सिंहासने बैस काल केतु राज बैद तोय राजमहले तोरबास। देखिए यहाँ पर क्या होता है, रोज अलग अलग कमल की, कमल का अलग अलग प्रतिदिन अलग अलग शिकायत सुन करके काल केतु का, काल केतु यानी कि जो राजा कमल केतु का बाप था काल केतु, वो उसको वो गुस्सा होने लगता है, गुस्सा उसका और बढ़ जाता है। जब राजा को पता चलता है कि राजवैद्य घुमा भी उसके साथ है तो वह उसे बुलाता है और सिंहासन पर बैठ करके काल केतु उसको कहता है कि तुम राज वैद्य हो, तुम्हारा काम राजमहल में रहना है, ये नहीं कि तुम जंगल में जाकर कमल केतु का साथ दोगे, तुम जंगल नहीं जाओगे और कमल केतु का साथ नहीं दोगे। डांटता है, फटकारता है। और इसी के बाद जो आ, कमल के घुमा वैद्य है वो क्या कहता है, आ, किसको, आ, क्या बोलते हैं कि काल केतु को कि देखो तुम सुनो, तुम्हारा ये जो राजपाट, ये जो घमंड है, एक दिन चकनाचूर हो जाएगा, धरती में विलीन हो जाएगा। ये तो हम लोगों ने देखा राजवैद्य। अब हम लोग देखते हैं हुन के बारे में। किसके बारे में? हुन के बारे में। अब ये जो कविता है हुन, इसके बारे में क्या हम लोग को समझना है, तो आप लोग जब हिस्ट्री पढ़े होंगे तो वहाँ पर आपने सम, देखा भी होगा हुनों का आक्रमण, जो कि गुप्त वंश के साथ गुप्त शासकों पर जब हुनों का आक्रमण करता है तो स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त जो था वो क्या करता है, हुनों को मार के भगा देता है। ठीक है, स्कंदगुप्त हुनों को मार करके भगा देता है। हुन आक्रमण का जो है बहुत वीरता के साथ ये क्या करता है, स, स, सामना करता है और उसे मार करके भगा देता है, उसे हरा देता है। तो ये हुन कौन थे? तो हुन इसे कहा जा सकता है कि, कि एक प्रकार से ये लड़ने वाले कबीले थे, भाग क्या बोलते हैं, घुमंतु टाइप से कबीला होता है, एक लूटने पाटने वाले, और जिस एरिया से होकर के जाता था उसे लूटते पाटते हुए आगे निकल जाता था। हुनों का आक्रमण ये चीन से आ, आए थे, दो पार्टों में बटे थे, तो ये अलग कहानी है उसका। लेकिन हुन जो है आक्रमण, हुन का आक्रमण कहाँ हो जाता है, जहां पर कमल केतु रहता है, काल केतु का जो यहाँ झारखंड की धरती पर हुनों का आक्रमण होता है। और उसी समय का ये बात है कि हुनों का जब आक्रमण होता है उस समय की कहानी को ये कविता बताता है, बयां करता है। तो चलिए देखते हैं।
ये इसका समरी हम लोग देख रहे हैं। रोपा डोभा का परे धरती पर हरियर भई गेले। कहता है रोपा डोभा, रोपा डोभा मतलब जब धान का जो रोपा होता है तो रोपा के बाद रोपा हुआ धान, रोपा डोभा मतलब धान का जब सावन के महीने आता है, भादों का समय, सावन भादो, उस टाइम क्या होता है, चारों तरफ हरियाली फैल जाती है। भादों का समय में चारों तरफ हरियाली ही हरियाली, पानी, धान का रोपा हो जाता है और खेत हरा भरा हो जाता है, मन मंत्रमुग्ध हो जाता है। और उस समय एक पर्व आता है झारखंड में, उस समय एक पर्व आता है जंगलवासियों आदिवासियों के बीच, जिसका नाम है करम पर्व, कर्मा पर्व, जिसके बारे में इसका वखान हम लोगों ने किया था, प्रतीक पर्व करम, ठीक है, उसके बारे में हम लोगों ने जो खोरठा निबंध था उसमें हम लोगों ने देखा था। तो रोपा डोभा का समय हो गया, उसके बाद धरती पूरा हरिया हरिया हरियाली हरा भरा हो गया था, हरियर भई गेली। भदरिया के रागे सांगे करम परब आइल। और कहता है कि भादों के राग, भादों का जो एक राग होता है, जो एक भादो महीना का जो जो एक मंत्रमुग्ध कर देने वाला राग, जो गीत होता है, उसके साथ साथ करम पर्व आता है, करम पर्व आ जाता है। वहीं यहीं पर चारों बाटे मदर, चारों बाटे मदर से डूबल, चारों बाटे मद रसे डूबल, रसिक सब मांदेर और बांसुरिक सुरे माइत गेला। ये ऐसा महीना है जिसमें चारों ओर लोग एक रस में, एक मद, एक अलग टाइप का जो एक खुशी होता है करम पर्व में आने से। लड़कियां क्या होती है, जो लड़कियां होती है वो खुशी से झूमती हैं, गाती हैं, लड़के क्या होते हैं वो भी खुशी से झूमते हैं, गाते हैं, सब कोई ढोल मांदर बांसुरी की ध्वनि में, सुर में मात जाते हैं। उस वही समय है सरंची और कमल भी क्या होता है, इसी खुशी में, इसी धुन में, इसी आनंद मंत्रमुग्ध कर देने वाला महीना में सरंची और कमल कर्मा के रंगे, करम के रंग में, करम पर्व के रंग में, अपने अपना प्रेम का रंग में ये लोग भी रंगने लगते हैं। झीका झोरी यार डायड़ झुमराए, मतलब झीका झोरी, ये जो गाना बजाना, गा नाचना, ये सब हो रहा है। इसी झूमर में रात का दोपहर बीत चुका था, रात का दोपहर बीत चुका था। और उसी समय बतर सिरे हुन सेनापति, यही हुन सेनापति मतलब हुन जो आक्रमणकारी होते थे, तो वही समय क्या होता है, हुन सेनापति मिहिरकुल, ये याद रखिएगा, ठीक है, बतर सिरे उस हुन सेनापति मिहिरकुल अपना सेना लेकर के मुल्क पर, ये देश पर, यहाँ पर जहाँ पर ये कमल केतु है, यहाँ पर चढ़ाई कर देता है। damodarek कोराय, damodarek कोराय मतलब हम लोग जो कहानी पढ़, जो कविता पढ़ रहे हैं, दामोदर की गोद में, दामोदर की गोद में जो बसा हुआ एक मनोरम स्थान हमारा प्यारा जो आदिवासियों झारखंड है, ठीक है, झारखंड damodarek कोराय बैसल घड़हू हमला भेल। और यहाँ पर damodarek कोराय में, दामोदर की गोद में ये हुन सेनापति मिहिरकुल अपना सेना लेकर के चढ़ाई कर देता है और दामोदर कूदे में जो है इस गढ़ पर, इस किले पर हमला हो जाता है। हुन सेना, जो हुन सेना होती है वो सोना चांदी हीरा ये सब लूटने लगता है, मठ मंदिर तोड़ने लगता है। चूंकि हुन जो था वो मंदिर को तोड़ने वाला, ये भगवान वगैरह को मानने वाला नहीं था, ये मूर्ति भंजक था। तो ये लोग क्या करता है, मठ मंदिर सब जहां दिखता है तोड़ते हुए आगे बढ़ रहा है, आक्रमण करते हुए, बर्बाद करते हुए, सारे तरफ रन भन छिन भिन करते हुए हिया का आदिवासी नर नारिक मूल के रेखा खातिर कांड धनुक लय के गोठाई लगला। यहाँ का आदिवासी नर हो या नारी हो, मर्द स्त्री सब कोई क्या करता है, अपने मुल्क का, अपने देश का रक्षा के लिए, अपने देश की रक्षा के लिए धनुष बाण उठा करके एक साथ जुमने लगे, ठीक है, एक संग होने लगे। बोनेक बोर, बोनेक बोर बाला, बोनेक बोर बा, बीर बाला, बोनेक बीर बाला सरंची दुश्मन एक संग लड़ाई करे खातिर आदिवासी उसका देला। कहता है दिली, कहता है वन का जो जंगल की जो बीर बाला सरंची है वो दुश्मन से लड़ाई करने के लिए आदिवासी लोगों को उस्का देती है, उसका हौसला अफजाई कर देती है और सब कोई भिड़ जाता है उसे लड़ने के लिए। बोनेक बासी सब देशभोक्सा हुन के चौक चौक काड़े बोधे लागला। कहता है कि जो वन का वासी है, जो आदिवासी है, वो हुनों को क्या करता है, अपने तेज तेज धनुष से, अपने तेज तेज तीर से क्या करता है, उसको भोंकने लगता है, उसको तार तार करने लगता है और क्या करता है, विष भरल, मतलब वो जो धनुष बाण होता है, तो जो बाण होता है, कांड जो होता है, उसमें वो विष लगा देता है, जहर लगा देता है, ठीक है। और जब वो जहर भरा हुआ तीर जब होण सेना के ऊपर मारने लगा तो वो लोग क्या होता है, पथरने लगा, मरने लगा, ठीक है, हुन सेना। और लाल रक्ते, लाल रक्त से, लाल खून से धरती लाल हो गई। सरंची बाला मुराई रकम दुश्मन के काटे लगली। सरंची बाला जो थी वो मूली की तरह दुश्मनों को काटने लगती और उसका अड़गुड़, उसका अजी अजी मतलब उसका अतुलनीय वीरता को देख करके, अड़गुड़ मतलब ये होता है जिसका समझ में ना आए, ठीक है, इस प्रकार का वीरता को देखते हुए, ठीक है, वीरता देखते हुए कमल जो है हुनों को भगाने लगता है, हुनों को ये भी रगेदने लगता है, मारने लगता है। और चाड़ हुन सेना जाते पारला लूट लाइट और ये पथारी पर आई गेला। फिर क्या होता है कि उन सेना जितना हो सका लूट लाट के वहां से भाग जाता है। काल केतु गढ़ भई गेल खांदा, काल केतु का जो गढ़ था, जो किला था, जो महल था, वो पूरा का पूरा तार बर्बाद हो जाता है। और कमल उसके बाद, कमल तखन बखान करल, कमल उसके बाद बताता है कि दिकू होड़े कारण, दिकू होड़े कारण आज ई दासा, यानी कि कमल केतु यह कहता है कि हम लोग इसी फेर में लगे रहें कि तुम दिकू, तुम होड़, तुम बाहरवासी, तुम आदिवासी, जंगलवासी, और ये जो फूट था, ये जो हम लोगों के बीच जो एक फूट था, जो हम लोग एक कम्युनिकेशन गैप था, दिकू होड़ करने में रह गए और कोई बाहरवासी, कोई बाहर का आकर के यहाँ पर हमला कर दिया और हम लोगों की ये हाल कर दी। अगर मिलजुल कर हम रहते तो ऐसा नहीं होता। वही कहता है दिकू होड़े कारण आज इदासा हुआ, नहीं तो किसी के बाप का हिम्मत नहीं था कि झारखंड की धरती को कोई आकर के यहाँ पर चला जाता, इस प्रकार से करके चला जाता। तो ये बात है। अब यहाँ पर ये कुछ पंक्तियां दी गई हैं और उसके बाद उसका मीनिंग भी समझाया गया है। आप इसे देख करके आसानी से समझ सकते हैं। अगर आपको, जैसा कि मैंने पहले कहा, पीडीएफ अगर आप इसके डाउनलोड करना है तो आप पीडीएफ को डाउनलोड कर ले और जब इसका क्वेश्चन कराया जाएगा तो आप क्वेश्चन भी कर लीजिएगा। आपसे पूरा का पूरा क्वेश्चन होगा और क्वेश्चन भी जल्दी ही हम लोग लेकर के आएंगे। आपको कमेंट करके जितना ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट होगा, उत, उतना जल्दी आपके रिस्पॉन्स के आधार पर क्वेश्चन सीरीज जल्दी आएगा। और जितना ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट, जितना ज़्यादा व्यू, जितना ज़्यादा लाइक शेयर आपको करना होगा, क्योंकि अगर आप शेयर लाइक कमेंट नहीं करेंगे, अगर चैनल पर आप अपने परिवार को नहीं बढ़ाएंगे, तो फिर उतना हिम्मत हमें कैसे आएगी मेहनत करने के लिए। मेहनत लगता है एक अच्छा कंटेंट देने में, आपको एक अच्छी क्वालिटी का कंटेंट देने में, चाहे वह khortha हो या फिर कोई भी अन्य सब्जेक्ट। परीक्षा हॉल्ट क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, आप ये बात जानते होंगे। तो यहां से देख लीजिए, ये कविता दिया गया है। आप लोग इतना तो khortha में अभी तक समझ रख ही लिए होंगे कि आप समझ सकते हैं। देखिए, माटी रेखा, रेखा मतलब क्या होता है, रक्षा होता है, और भाषा की रक्षा, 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 और माटी ले बनल मुल्क कहता है, मट, इसी माटी से, किसी माटी से ही, मिट्टी से ही मुल्क बनता है, अपनी धरती से ही मुल्क बनता है, और मुल्क का रक्षा करना, संस्कृति का रक्षा करना, तो यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है। उसमें बिरसा, शेख भिखारी, सिद्धू कान्हू, ये सब का बात हुआ है, तिलका का बात हुआ है, प्रताप का बात हुआ है, जो कि देश की रक्षा के लिए शहीद हो गए। क्या शहीद हो गए? मातृभाषा और मनुष्य को मतलब अपनी रक्षा करना चाहिए, यही कहता है कवि। कवि देश की रक्षा के लिए इसकी संस्कृति और भाषा की रक्षा करने को कहता है कवि। अच्छा, एक बात यहाँ पर आपसे पूछते हैं कि जो damodarek कोराय के कवि कौन है, damodarek कोराय को लिखने वाले कवि कौन है? तो आप आप जानते होंगे कि damodarek कोराय को लिखने वाले जो कवि हैं वो थे शिवनाथ प्रमाणिक। कौन थे? शिवनाथ प्रमाणिक जी। और शिवनाथ प्रमाणिक जी का जो जी माता का नाम पूछा जाता है, माता का नाम है तिनकी देवी और पिता का नाम मुरलीधर। जन्म इसका कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। तो ये सब बात आपको दिमाग में होगा। आगे देखिए कि साहित्य के अमृत पान से लोग ऊर्जावान बनेंगे और अपनी मातृभाषा की रक्षा करेंगे, जिससे देश में खुशहाली आएगी। बिरसा हो, तिलका हो, सिद्धू कान्हू, सभी ने अपनी मातृभूमि और इसकी संस्कृति की रक्षा के लिए बलिदान दिए। आगे देखिए लिखा हुआ बनबाला करम प्रेमी, करम बनवासिक संस्कृति, करम झारखंडे पुराब बोनेक सुंदर नीति, कमल केतुक बांसुरिक सुरे बनबालिका रीझ गेली, मतलब बनबालिका कौन? सरंची। रीझ मतलब कि अट्रैक्ट हो जाना, रीझ गया, उस पर मंत्रमुग्ध हो गई, रीझ गई सरंची बाला और उसका तन क्या तन तन गदगद हो गई। तीन पहर रात बीतल, मतलब रात दोपहर के बाद तीन पहर बीतता है। आनंद के लहर में हाईचकिया हुलमुलाए भी, मतलब आनंद का लहर था, सबके मन में आनंद का लहर दौड़ रहा था। और दामोदर की धरती पर, दामोदर की गोदी में, इस धरती पर जो दामोदर की गोदी में जो धरती बसा हुआ है, यहाँ पर हुनों का आक्रमण हो जाता है। तो चलिए देखते हैं वन बालिकाओं को करम पर्व के प्रति लगाव है। आप लोग इस बात को जानते होंगे कि झारखंड में करम पर्व का क्या महत्व है, उनकी आस्था व संस्कृति है झारखंड का करम पर्व, जो वन की सुरक्षा करने के लिए तथा अपने सत्कर्मों के प्रति सजग रहने के लिए मनाया जाता है। जब कमल बांसुरी बजाता है तब वन बालिकाएं आनंदित और गदगद हो उठती हैं। आनंद की लहरों में रात के तीन पहर बीत जाते हैं और बीत जाने के बाद दामोदर नदी के किनारे हुनों का आक्रमण हो जाता है। और हुनों का आक्रमण कौन करता है? तो हुनों के सेनापति मिहिरकुल। इस सब के बारे में हमने बात कर लिया है। तो मिहिरकुल मुलुक हेलल, मतलब मिहिरकुल जो है मुलुक मतलब हमारे देश में ये जो झारखंड दामोदर की गोदी में जो बैठा हुआ, गोदी में बसा हुआ जो धरती है, जो यहाँ पर मिहिरकुल अपनी सेना को लेकर के यहाँ पर आक्रमण कर देता है, यहाँ घुस जाता है, यहाँ घुसपैठ कर लेता है। तो वही है हुन हुन दलेक सेनापति मिहिरकुल। वो आगे जो भी है सब के बारे में हमने बात कर लिया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि बेरंडो ऐसन आईगेल मतलब देसे फूट फूट पावल जूती हमला बोलल हुनेक सेना काल की तो अकबकाई मतलब काल की तो अकबका जाता है। अपन गाड़ी डूबल देख मतलब अपने महल गढ़ किला सबको डूबते हुए देखकर वनवासी अकचकाई, वनवासी अकचका जाता है। पहला हमला घड़े के ऊपर और छीने लागला हीरा सोना। पहला हमला वो कहाँ करता है? गढ़ के ऊपर, महल के ऊपर, राजमहल के ऊपर करता है और हीरा सोना चांदी सब कोई छीनने लगता है। मूर्ति भंजक ये लोग जो हुन थे वो मूर्ति भंजक थे, वो क्या करता है? मंदिर तोड़ने लगता है, गढ़ महल सब तोड़ने लगता है और उजाड़े लगला सिंदूर। सिंदूर उजाड़े लगने का मतलब लोगों को जब मारने लगेगा, जब आदमियों को मारेगा तो वो उसकी पत्नी क्या होगी? विधवा होगी, तो सिंदूर उजाड़ने लगता है। तो देखिए जब देश में आपस में फूट पड़ी हो, जब देश में आपस में ही फूट पड़ी हो तो इसका फायदा उठाने के लिए हुन सेनापति मिहिरकुल ने तुरंत अपनी सेना लेकर आक्रमण कर दिया। इससे पहले हमला उसने पहले हमला केतु काल केतु के गढ़ पर किया, सोना चांदी लूटा, साथ ही यहाँ की संस्कृति पर भी हमला किया, मंदिर तथा मूर्ति को तोड़ने लगा और राजमहल को उजाड़ने लगा। निश्चय ही हुन एक बर्बर तथा क्रूर जाति थी जिसके जिसने कितनों के सिंदूर छीन लिए। आगे देखते हैं, मारकाट होने लगता है, कितने मनुष्य मरने लगता है, खून का नदी बहने लगता है। मट्टी के रक्षा के लिए क्रिया वनवासी जो है कसम खाता है कि अब तो करना है। और वो एक जगह होता है, जनी मरुद चाहे जो हो, लेडीज हो या जेंट्स हो, सब कोई धनुष बाण उठाता है और आदिवासी वीर जनिक saranchi मतलब जो है saranchi जो है उसकी नायिका बनती है। उसके बाद और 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 जंगल का जो मर्द लोगों का जो खेवैया होता है वो कौन? कमल केतु बनता है। मतलब कमल केतु जेंट्स लोग का सेनापति हो जाता है एक तरह से, और जो saranchi है वो लेडीज का हो जाता है। और मिट्टी की रक्षा के लिए वनवासी जो है, जंगलवासी आदिवासी अपनी जान पर खेल जाते हैं और परदेसी हुन सेना पर जोरगर हमला कर देते हैं, मतलब एक तगड़ा हमला कर देते हैं। देखिए हुन सेना का आक्रमण होता है, अचानक से होता है, ये लोग आनंद से भाव विभोर हो उठते हैं। उस समय हुन सेना का आक्रमण होता है रात में। तो देखिए हुन सेना का आक्रमण होता है, मारकाट होने से खून की धारा बहने लगते हैं, कई लोगों की मृत्यु हो जाती है। तब माटी की रक्षा के लिए सभी वनवासी मर मिटने की कसम खाते हैं। ऊपर में दिया गया है, उसका यहाँ पर मीनिंग भी दिया गया है। सभी महिला पुरुष तीर धनुष लेकर एकजुट होते हैं। saranchi महिलाओं का नेतृत्व करती है तो कमल केतु पुरुषों का नायक बन जाता है और विदेशी हुन सेना पर एक जोरदार हमला कर देता है। आगे देखिए, धदर पिछर भाई गेला जीव लैके सुन है हुन सेना, मतलब कहता है जैसे तैसे जो जो पाया उसको उठा करके हुन सेना यहाँ से भाग जाता है। मिंतु राजा का लूट लेला हीरा सोना खजाना, लेकिन वो क्या करता है, राजा का जो कमल केतु काल केतु का हीरा खजाना सब चीज लूट जाता है। पाइक काटल सुगा तरी, मतलब जैसे सुग्गा, कोई सुगा है जो तोता आप लोग जानते होंगे, वो उसका पंख काटने के बाद उसको कैसा लगेगा बताओ। अगर सुग्गा तोता या चिड़िया जो भी हो, जो चिड़िया का मतलब का, काम क्या होता है? उड़ना, और उसका अगर पंख काट लोगे तो उसे जिस प्रकार से लगेगा, जैसा उसकी, जैसी उसकी दशा होगी, जैसी उसकी दुर्दशा होगी, जैसा उसका स्थिति होगा उस समय, एकदम सेम उसी तरह की स्थिति लग रहा था। कालकेतु अपने आप को फील कर रहा था कि जैसे हमारे साथ हो गया। फुटानी सब चूर हो गया। देखिए सब तो लूट कर चला गया, कौन हुन, इसका जो फुटानी था।
जो इसका घमंड था वो सब चूर हो गया, बस रह जाता है तो उसके पास कुछ नहीं, ठीक है। के तो केट कांधे छाती पीट, मतलब वो क्या करता है, छाती पीट के रोने लगता है और सब कुछ होने लगता है। तो सरंची बाला ढाढ़स देत हिम्मत करे जोर। तो यहाँ से देखिए, हुन सेना वनवासियों के जोरदार आक्रमण से अपनी जान बचाने के लिए गिरते पड़ते भागती है, किंतु राजा का हीरा सोना तो सब लूट लिया जाता है, जिससे राजमहल खंडहर सा लगने लगता है। और कालकेतु की दशा तो अब पंख कटे तोते जैसी हो गई, उसका घमंड चूर हो चुका है और युद्ध में कितनों ने कितने ही अपनों की जान गई। सरंची उनको ढाढ़स देती है, सांत्वना देती है और उनके बहते हुए आंसुओं को पोंछती है। आगे देखिए क्या कहता है कि भिनु भिनु भात राधे। देखिए यहाँ से क्या है इसका मतलब। देखो यहाँ पर क्या कहता है कि भिनु भिनु रा, भात राधे। देखो भिनु का मतलब अलग अलग होता है, ठीक है, अलग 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 अलग, जैसे कहता है ना दो भाई है, ठीक है, और दो भाई अगर साथ में एक साथ रहेगा, खाना पकाएगा, एक साथ रहेगा, ज्वाइंट फैमिली में रहेगा, तो लोग भी कहेगा कि अरे दोनों में कितना प्रेम है। लेकिन अगर दोनों भाई का कहता है ना फ़र्क कर दो, अलग अलग कर दो, हमारा अलग खाना बनेगा, भात अलग बनेगा, हमारा चूल्हा चौका अलग कर दो, तो वही कह रहा है कि यहाँ पर हम लोग फ़र्क हो गए, हमारे बीच में फूट पड़ चुका है। भिनु भिनु भात राधे मतलब भात हम लोग का बनता है, राधे का मतलब सिझाना बनाना होता है। भिनु चूल्हा हाड़ी, हमारे चूल्हा अलग अलग, हमारे चूल्हा अलग है, हाड़ी अलग है। ये मतलब ये नहीं समझिएगा कि यहाँ पर चूल्हा हाड़ी का बात हो रहा है, यहाँ पर मीनिंग यहाँ पर इस बात को समझिएगा कि यहाँ पर है क्या, हम लोग अलग हो चुके हैं, हमारे में फूट पड़ चुका है, हम लोग फर्क हो चुके हैं, जैसे कि होता है उसी उसी फूट का फायदा उठा करके विदेशी लोग यहाँ पर आए, परदेसी आए और हमें लूट करके चले गए। और हमारे धोती साड़ी, धोती साड़ी का मतलब यहाँ ये नहीं कि धोती साड़ी उठा करके लेके गए, हमें लूट करके लेके चले गए, हमें खंडहर बना करके। हमारा दुर्दशा जो आज ये है इसी कारण से है, क्योंकि यहाँ पर फूट पड़ा हुआ है, एकता का सुर हम नहीं जानते हैं और हम लोग आपस में ही लड़ते हैं, इसी कारण से। हमर देश से ई रजवैन, मतलब हमारे देश का जो ये राजा लोग है, उसके बाद भी जो है उसको समझ नहीं आया है, अभी भी वो क्या अलग-अलग तरह की बातें करते हैं। इस प्रकार के राजा को तो मर जाना चाहिए पानी में। तो देखिए यहाँ समझाया गया है कि हमर आपस में, हमें आपस में जो झगड़ने और अलग दिखने के कारण ही विदेशियों ने हमें लूटा है, हमें फकीर बनाया है। इतना होने के बावजूद भी यहाँ के राजा को अभी चेतना नहीं आई है, जो अभी भी लड़ते झगड़ते रहते हैं, एकता को बिखेरते हैं। ऐसे राजा को तो ढकनी भर पानी में डूब मरना चाहिए, जो अपनी इस मातृभूमि से प्रेम नहीं करते और उनकी जाति धर्म सब ढकोसला और दिखावा है। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, ऐसा रजवाइन के डूब के ढकनी पानी मोरे चाहिए, मतलब ढकनी होता है ना, इस प्रकार से एक, इस प्रकार से एक देखा होगा आपने, ठीक है। तो कहता है कि ढकनी पानी में डूब करके इसे मर जाना चाहिए, इतना कहता है चुल्लू भर पानी में डूब करके मर जाओ ऐसे राजा को, जो कि माटी को मान ही बुझता है, और माटी को आप माँ बुझेंगे तो उसका रक्षा करेंगे, ठीक है। तो यही यहाँ पर कहा जा रहा है कि माटी को जो माँ नहीं बुझता है और इसका जो धर्म जाति है, बस ये उसका खरखाई करता है, उसका दिखावा करता है, वो सब सारा ढोकसला है। तो ये था हुन, ठीक है, जिसमें कि हम लोगों ने क्या देखा, हुन देखा और राजवैद्य को देखा। अब इससे जो भी क्वेश्चंस बनेंगे आपसे आसानी से बनेंगे, ठीक है।
कल आपको जो नेक्स्ट है अमर चाटान और हाड़पा, ये दोनों कविता का समरी आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो पूरा khortha है, khortha का जो थियोरेटिकल सेक्शन है, जिसमें कि हम लोगों के पास क्या-क्या है आप लोग जानते होंगे। हम लोगों को पढ़ना था गद्य संग्रह, जो हम लोग को पढ़ना है गद्य भाग में छायर कहानी संग्रह, सोंद माटी, khortha निबंध, ये पूरा हो चुका है। गद्य भाग में, पद्य भाग में दामोदरी कोराय, आंखें गीत, खोरठा काठे, पैदे खड़ी, एक मौनी फूल पूरा हो जाएगा। नाटक डाह, अजगर चाबी काटी, युद्धभासल कर्ण सब हो गया। संस्मरण, जीवनी, yatra virtant, शब्द चित्र सब हो गया है। बचा है व्याकरण, तो व्याकरण आपका कंप्लीट हो जाएगा, जल्दी करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो khortha कवर होगा। साथ ही साथ अब यहाँ पर khortha रिवीजन हम मन बना रहे हैं कि आपके लिए khortha का रिवीजन करा दिया जाए, जिसमें कि समरी के रूप में आपको इसी प्रकार से पीडीएफ मिलेगा और उसमें आपको रिवाइज करवा दिया जाएगा सारे चैप्टर्स, जो सारे पार्ट्स हैं, जैसे गद्य भाग में कछायर कहानी, तो उसका जो मेन मेन पॉइंट्स है, जो मेन मेन टर्म्स है, कौन इसके मुख्य पात्र हैं, इसके लेखक कौन है, लेखक का संग्रह उसका जो कब छपा था, ये सब जो एक पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। जिसके बाद कि आपको क्या करना है, उससे रिवाइज कर लेना, आपको यहाँ पर रिवाइज भी करवा दिया जाएगा, साथ ही साथ क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवा दिया जाएगा। तो khortha में 100 मार्क्स आएंगे, 100 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और इसको बहुत अच्छे से करना होगा, क्योंकि अगर JSSC CGL में मेरिट बनाना है तो khortha में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाना होगा। तब तक के लिए आप लोग जय हिंद, जय भारत, आप लोग अपनी पढ़ाई को।